इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Metaglase 4 Tablet Anti-Diabetic Drugs के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है यह दो दवाओं का एक combination है जिसका उप्योग वयसकों में type 2 diabetes mellitus के इलाज के लिए किया जाता है यह diabetes के लोगों में blood sugar के स्थर को नियंतरित करने में मदद करता है Metaglase 4 Tablet को खाने के साथ लेना चाहिए अधिक्तम लाव प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक नियमित रूप से एक ही समय पर ले आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपके लिए कौन सी खुराक सबसे अच्छी है और यह समय समय पर बदल सकती है इस अनुसार की यह आपके खुन में शुगर के स्थर के अनुसार कैसे काम कर रही है अगर आप अच्छा महसूस कर रही है यह आपके बलड शुगर का स्थर नियंतरित है तो भी इस दवा का सेवन करते रहें अगर आप अपने डॉक्टर से परामर्ष किये बिना इसे लेना बंद करेंगे, तो आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ सकता है और आपको किड्नी को नुकसान, अंधापन, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान का जोखिम हो सकता है. याद रखे कि यह दवा, इलाज का केवल एक हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार, स्वस्थाहार और नियमित व्यायाम भी शामिल होना चाहिए. आपकी जीवन शेली डाइबिटीज को नियंतरत करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. मेटेगलिस 4 टेबलेट का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट ब्लड ग्लूकोस तर में गिरावट, यानि की हाइपोगलाइसेमिया है. सुनिश्चित करें कि आप लोग ब्लड ग्लूकोस लेवल के लक्षनों जैसे कि पसीना आना, चक्कर आना, सिर्दर्द और कपकपी को पहचानते हैं और आपको पता है कि इससे कैसे निपटना है. इसकी रोक्थाम के लिए हमेशा नियमित रूप से भोजन करना और ग्लूकोस का तेजी से काम करने वाला स्रोथ जैसे कि शुगर वाले खादेपदार्थ या फलों का जूस अपने साथ रखना जरूरी है. शराब पीने से आपका ब्लड शुगर के स्तर में कमी का जोखिम भी बढ़ सकता है और इसलिए इससे बचना चाहिए. इस दवा से कुछ लोगों का वजन बढ़ सकता है. इस दवा को लेने से पहले. अगर आपको कभी हिरदे रोग था तो अपने डॉक्टर को बताएं. ये उप्यूक नहीं हो सकता है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. आपके ब्लड शुगर की हो तो विडियो को लाइक करें. और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें. और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें. धन्यवाद.